कि हम देखेंगे कि user defined function को हम कैसे यूज करते अपने प्रोगाम में जब हम user defined function की बात करते जब हमें अपना एक खुद का function बनाना होता है तो उसके लिए 3 step होते हैं जिसके दुवारा हम function बनाते हैं अपने प्रोडाम में यूज करते हैं फर्स्ट है आपका पहरा है आपका लारिक में पर लिए पीहला होता है का फांक्शिन प्रोटाइप सेकेन होता है आपका फॉंक्शनदेफिनेशन हे डंप के फांक्शनदेफिनेशन फूर होता है यापका फांक्शन प्रोक्रोटोаетеशन यह इसके बारे हम ल Sabbath वाएंगे ठीक है फंच्छन डेफिनेश्न प्रोटोकोल के बारे में पढ़ेंगे। यह तीन स्टेप होते आपके एक यूजर डिफाइन फंक्शन को बनाकर। थाइं यूजर डिफाइन फंक्शन तो सबसे पहले हाता अपका फंक्शन जब हम हम C++ में user defined function बिनाना चाहते हैं यारी की use करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें एक prototype देना होता है कि function की क्या return करेगा फंक्षन में argument किस तरी के से पास किये जाएंगे यह जो function का tag होता है जो उसका नाम होता है उसको हम बोलते है function prototype तो पहले function prototype को देखते हैं इसमें कौन-कौन से parts होते है कि function prototype में आपके चार parts होते हैं पहला होता है सबसे पहला जैन होते है function type को हम return type भी बोल सकते हैं मतलब function किस type की value return कर रहा है यह उसको पताता है function type से मतलब है कि function जो आपका होता है user defined function को एक value return कर सकता है integer float यह और भी पर करका तो इस तरह किसे return type function हो जाता है क्योंकि function किस type की value return करने वाला है इसम function type बोल सकते हैं दूसरा होता है आपका यहां पर function name आपको function देना जरूरी है आप जब function बना रहे हैं किस परकार कि उसमें value return कराना चाहरे हैं इसके बाद में नेक्स आपका function name आपको function name देना जरूरी है आप जब function मनाते हैं कोई भी particular नाम दे सकते हैं ताकि उसको use किया जा सके हैं तो यह function name होता है आगे third होते हैं आपके parameter list parameter list fourth है terminating semicolumn इस तरह किसा आपके function में चार टाइप होता है तो यह आपके function prototype में आपके चार पाट होते हैं सबसे पहले होता है आपका function type लिखते हैं function का फिर उसका नाम लिखते हैं फिर parameter list लिखते हैं फिर उसके बाद में आपकी terminating semicolumn होता है तो इसको हम example के दुबारा समझता है क्या होता है इनका अलग अलग यूज के जाता है program में function prototype में इसका हम एक बार example देखेंगे जब हमें function declare करते हैं बनाते हैं तो उसका prototype देने का syntax से सबसे पहले आप लिखेंगे type फिर आप लिखेंगे function का नाम सबसे पहले type फिर होता है आपका function का नाम शौट में लिख दो बटा फिर इसको बोलेंगे parameter list और इसको बोलते हम terminating semicolon तो जब हम program में function को use करने वाले होते हैं तो उससे पहले में function को बनाना होता है declare करना होता है इस तरह के से function का prototype देखते हैं ठीक उसी तरह से जिस तरह से अगर हम variable को use करना चाहते है program में तो सबसे पहले हम उसे बनाना होता है कि variable कि वेरिबल किस type का है character है fallout float है integer है किस type का आपका जैसे बनाना होता है इस हम function prototype कहते है function prototype में सबसे पहले type example की दोवारा समझते है type मतलब इस time की value return कर रहा है जब call के जाएग program को तो इस function को जब प्रोग्राम में क्रोल के जाएगा तो यह program को किस type की value return कर रहा है उसके लिए type लिए खा होता है जैसे माल लीजिए मैं जोड़गा एक addition का program बना रही हूं जो को value add कर रहेगा और उसका result है वो return करेगा result अगर वो integer है तो यहां पर मैं बनाते हैं सम्मों करूंगी